हेलो दोस्तों, मेरा नाम शिवम है और आप सभी का अपने परिवार Tiwari sir science में स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके साथ फिर से कैलकुलेशन की एक धमाकेदार ट्रिक के साथ जुड़ चुके हैं, है ना। तो इसमें हम समझने वाले हैं कि हम कैलकुलेशन को अपने कैसे फास्ट करें, है ना। जो जब दो संख्याओं के या तीन संख्याओं के मल्टीपल आ जाते हैं तो हम इनको कैसे फास्ट करें, है ना, जिससे हमारा एग्ज़ाम के समय टाइम बच सके, है ना, और क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी हम सॉल्व कर सकें, है कि नहीं। तो आज हम कैलकुलेशन के चार टाइप की ट्रिकें समझने वाले हैं ना। फोर टाइप की जो ट्रिक होती है कैलकुलेशन की, मल्टीप्लिकेशन की, तो उनको समझने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले टाइप में हमने पहले टाइप में इन नंबर्स को ले लिया है। इन नंबर्स को कैसे मल्टीपल करेंगे, देखिए जैसे 46 है हमारा, यहाँ से 46 है हमारा और 44 है हमारा, है ना। तो इनको कैसे मल्टीपल करेंगे, तो यहाँ से हम लिख देंगे 24, यहाँ से हम लिख देंगे 24 और यहाँ से लिख देंगे 20, यहाँ से लिख देंगे 20। तो हमने कैसे किया देखिए, समझिए। ये जो छः है ना, लास्ट का इसका 46 का यूनिट डिजिट और यहाँ 44 का यूनिट डिजिट, इन दोनों को मल्टीपल किया, हमने लिख दिया 24, है ना। फिर ये जो चार है ना, चार दोनों में चार कॉमन है, है ना, दोनों में चार है। तो चार से अगले वाली संख्या यानी पाँच, चार का पाँच से गुणा करके हमने यहाँ लिख दिया बीस। इसी तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए इसी तरह से हम अगले नंबर को ट्राई करते हैं। तो यहाँ से देखिए नौ का गुणा इसमें किया, हमेशा हमें दो डिजिट लिखने होते हैं, है ना। तो हम नौ का गुणा एक में करके नौ नहीं लिखेंगे, जीरो नौ लिखेंगे, जीरो नाइन लिखेंगे, है ना। और इसके बाद ये जो तीन है ना, तीन, तीन के अगले वाला नंबर चार, यानी चार तीन बारह, तो हम कह सकते हैं बारह सौ नौ। तो इस तरह से हमारा इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ से इस तरह से इसको भी सॉल्व कर कर लीजिए। देखिए सात का मल्टीपल कीजिए तीन में, यानी सात तीन इक्कीस, यहाँ से इक्कीस लिख दिया। फिर ग्यारह ना ग्यारह, ग्यारह के अगला वाला नंबर क्या है हमारा बारह, और बारह का गुणा ग्यारह से कर दीजिए आप, तो यहाँ से आ जाता है एक सौ बत्तीस। तो इस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं ना। तो ये आपको ट्रिक समझ में आ रही होगी, है ना, ये सभी। तो इस तरह से आप इनको भी सॉल्व कर सकते हैं। आप एक दो करिए, माइंड में करिए आप, है ना। कैसे करेंगे, सात तीन इक्कीस, इक्कीस है ना, और ये दो है ना, दो, दो के अगला वाला नंबर तीन, तीन का मल्टीपल कर देंगे यानी तीन दूनी छः, तो छः सौ इक्कीस। तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाता है। आप कैलकुलेशन, कैलकुलेशन करके देख सकते हैं, कैलकुलेटर में भी कर लीजिए आप, सॉल्व कर लीजिए, है ना। तो इसके बाद चलिए अगला नंबर है हमारा, यहाँ पे 69 को 61 से मल्टीपल करना है। तो कैसे करेंगे, 9 का 1 से मल्टीपल करेंगे तो आ जाएगा जीरो नाइन, है ना। फिर 6 का मल्टीपल इसके अगले वाले नंबर से यानी सेवन से, सेवन से करना है हमें, है ना। तो यहाँ से सेवन से करना है तो ये देख सात छः बयालीस, फोर्टी टू, तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा बयालीस जीरो नाइन, यानी बयालीस सौ नौ आ जाएगा, है ना। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं।
आसान तरीके से, है ना। तो देखिए इनको समझ लेते हैं। यहाँ पे स्क्वायर भी आ जाते हैं, जिस ऐसे स्क्वायर जिनके आखिरी में पाँच आता है, है ना। तो जैसे पच्चीस का स्क्वायर, तो यहाँ से देखिए पाँच का गुणा पाँच में करेंगे, यहाँ यहाँ से आ जाएगा हमारे पास पच्चीस, यहाँ से आ जाएगा पच्चीस, और ये दो है ना, दो के अगले वाली संख्या, दो के अगले वाली संख्या यानी तीन, तीन से मल्टीपल करेंगे तो आ जाएगा छः, तीन दूनी छः, तो यहाँ से छः सौ पच्चीस आ जाएगा, है ना। अगर इसकी बात करें तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास पच्चीस, यहाँ से आ जाएगा हमारे पास पच्चीस, और तीन के अगले वाली संख्या क्या होती है चार, और चार का तीन से मल्टीपल करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा हमारा बारह, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा बारह सौ पच्चीस। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। फोर्टी फाइव को ट्राई कीजिए, फोर्टी फाइव को ट्राई कीजिए, तो यहाँ से देखिए पैंतालीस में पैंतालीस का गुणा करना है, यानी हम कह सकते हैं पैंतालीस का स्क्वायर निकालना है, तो कैसे करेंगे, देखिए पाँच का गुणा पाँच में, है ना, पाँच का गुणा पाँच में यहाँ से लिख देंगे पच्चीस। ये जो चार है ना, चार, इसके अगले वाला नंबर देखिए क्या होता है, चार के अगले वाला नंबर पाँच, यानी चार पंचे बीस, तो बीस पच्चीस इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरह से आप नंबर को सॉल्व कर सकते हैं। चार सौ पचास का मल्टीपल करना है, अब देखिए पैंतालीस का हमने कर रखा है बीस पच्चीस, पैंतालीस का हमने कर रखा है बीस पच्चीस, और यहाँ से दो ज़ीरो है तो दो ज़ीरो लगा देंगे, है ना, तो ये आ जाएगा बीस पच्चीस डबल जीरो, इस तरह से आ जाएगा हमारा, है ना। तो पचपन को आप सॉल्व करिए, आप करिए माइंड में, है ना। तो देखिए पचपन में यहाँ पाँच, पाँच का मल्टीपल करेंगे तो आ जाएगा पच्चीस, और पाँच का अगले वाले नंबर से यानी छः से, छः पंचे तीस, तीस पच्चीस, है ना। फिर यहाँ से देखिए कितना फास्ट करेंगे, पाँच पच्चीस पच्चीस, है ना, और सात छंग, सात छंग बयालीस, यानी फोर्टी टू, बयालीस पच्चीस। तो इस तरह से आप फास्ट सॉल्व कर सकते हैं ना, इससे काफ़ी फास्ट हो जाता है, है ना। अगर आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप इसको एक सेकंड के अंदर उड़ा देंगे, है ना। तो ये पहली ट्रिक में थोड़ी सी हमारी कंडीशन अप्लाई होती है। कंडीशन क्या है कि ये जो आखिरी वाला नंबर्स है ना, इकाई अंक है ना, दोनों नंबर्स का इकाई ऐड करें तो टेन आ जाए, है ना। तो इकाई अंक ना, दोनों नंबर्स के इकाई अंक का योग हमारा टेन होना चाहिए, पहली कंडीशन। और दूसरी कंडीशन क्या है कि अगर हम देखिए यहाँ से, यहाँ से सिक्सटी फाइव ले रहे हैं तो हमें भी साठ से और सत्तर के बीच में नंबर्स लेना है, यानी सिक्सटी फाइव ही लेंगे। यहाँ से देखिए सिक्सटी फाइव ही होगा। यहाँ से देखिए इन नंबर को अगर समझे हम तो यहाँ से देखिए साठ और सत्तर के बीच में है, है कि नहीं, साठ और सत्तर के बीच में है। तो यहाँ से और इनके इकाई अंक, इन दोनों नंबर्स के इकाई अंक का योग दस भी हो रहा है, और ये दोनों नंबर साठ से सत्तर के बीच में है। अगर इनको देखें, इनकी बात करें तो ये दोनों नंबर बीस से तीस के बीच में होने चाहिए और इकाई अंक का योग टेन होना चाहिए। तो वहाँ पे हमारी ये ट्रिक अप्लाई हो जाती है, लागू हो जाती है, है ना। तो टाइप फर्स्ट में हमने इस तरह से सीखा है, इस तरह से ट्रिक लगाएंगे और यहाँ से हम स्क्वायर भी निकाल सकते हैं ऐसे नंबर्स का जिनके आखिरी में पाँच आता है। तो इस तरह आसानी से हम सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो चलिए दूसरा टाइप लेते हैं।
तो दोस्तों दूसरे टाइप में हमने ऐसे नंबर्स रखे हैं जो नंबर सौ से अधिक होते हैं, जो नंबर सौ से अधिक होते हैं हमारे, है ना। जैसे एक सौ दो का गुणा एक सौ तीन में करना है, एक सौ दो का गुणा किसमें, एक सौ तीन में करना है, है ना, गुणा करना है, तो क्या आएगा, कैसे निकालेंगे। देखिए ये सौ से कितना, बेस मान लीजिए, बेस, बेस क्या माना आपने सौ, हमें बेस मान लेना होता है सौ, है ना, सौ की, क्योंकि सौ से अधिक नंबर है ना, ये सौ से कितना ज़्यादा है, प्लस का दो, ये सौ से कितना ज़्यादा है, प्लस का तीन, है ना। अब क्या करना है, इन दोनों का गुणा कीजिए, इन दोनों का गुणा करेंगे तो जीरो छः, है ना। अब देखिए ये तिरछा जोड़ दीजिए, यानी एक सौ तीन में दो जोड़ दीजिए या एक सौ दो में तीन जोड़ दीजिए, तो देखिए आएगा एक सौ पाँच, एक सौ पाँच आ जाएगा। तो इस तरह से ये हमारा आंसर हो जाएगा, है ना। ये सौ से अधिक वाले नंबर के साथ करते हैं, है ना। तो और इसी तरह से और प्रैक्टिस कर लीजिए। दूसरा देखिए एक सौ चार, एक सौ चार का गुणा एक सौ पाँच से करना है, तो इस तरह से कैसे करेंगे आप, है ना, कैसे करेंगे आप करिए, है ना, फिर हम करते हैं। यहाँ से देखिए चार पंचे बीस, है ना, चार पंचे बीस, यहाँ से देख लीजिए कितना ज़्यादा है, फोर ज़्यादा है प्लस का, है ना। ये कितना ज़्यादा है, प्लस का फाइव ज़्यादा है, है ना। चार पंचे बीस, और यहाँ से देखिए इन दोनों में जोड़ दीजिए या इन दोनों को आपस में जोड़ दीजिए, तिरछा जोड़िए, एक सौ चार में या पाँच जोड़ दीजिए या एक सौ पाँच में चार जोड़ दीजिए, तो यहाँ से आ जाएगा एक सौ नौ। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो ये दो सवाल आप खुद सॉल्व करिएगा। चलिए एक सवाल और हम सॉल्व करवा देते हैं आपसे। तो एक सौ छः का गुणा एक सौ सात में करना है, एक सौ छः का गुणा एक सौ सात में करना है, कैसे करेंगे, दो सेकंड, मात्र दो सेकंड में कैसे करेंगे। देखिए ये कितना ज़्यादा है, छः ज़्यादा है, ये कितना ज़्यादा है, सात ज़्यादा है, सात छंग बयालीस, फोर्टी टू, है ना। और एक सौ सात में अगर छः जोड़ दें तो एक सौ तेरह, है ना, है ना, कमाल की ट्रिक। दो सेकंड में आपका आंसर आ रहा होगा। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, आंसर भी निकाल सकते हैं ना। तो आप आखिरी क्वेश्चन खुद सॉल्व करिएगा, है ना। चलिए अगला टाइप लेते हैं। तो टाइप तीसरा है हमारा कि टाइप तीसरे में हमने सौ से कम नंबर, कम वाले नंबर लिखे हैं, यानी जैसे नाइन्टी एट है, नाइन्टी सेवन है, नाइन्टी नाइन है, इस तरह के नंबर्स को हम कैसे काउंट करते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं फास्ट। तो देखिए यहाँ से देखिए सौ बेस मान लीजिए, है ना, बेस मान लीजिए सौ, तो यहाँ से देखिए कितना कम है, माइनस का दो, ये कितना कम है, माइनस का दो, है ना, ये कितना कम है, माइनस का दो। अब देखिए इन दोनों का गुणा करिए क्या आएगा, चार, यानी हम लिखेंगे जीरो चार, है ना। अब देखिए अंठानवे में दो घटा दीजिए, ये अंठानवे में ये दो घटा दीजिए या ये अंठानवे में ये दो घटा दीजिए, तो यहाँ से आ जाएगा नाइन्टी सिक्स, है ना। तो छियानवे जीरो चार, इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं इजीली, है ना। तो थोड़ा फास्ट करिए, अपनी स्पीड बढ़ाइए। यहाँ से देखिए कितना कम है, माइनस का थ्री, यहाँ से माइनस का वन, है ना, और इन दोनों का गुणा करेंगे तो आ जाएगा जीरो तीन, जीरो तीन आ जाएगा। और यहाँ से तीन घटा लीजिए या इससे एक घटा लीजिए माइनस का, है ना, तो यहाँ से आ जाएगा हमारा नाइन्टी सिक्स। नंबर्स ले लेते हैं, अगला नंबर्स इसको ट्राई करते हैं हम। यहाँ से देखिए ये नाइन्टी थ्री है ना, हंड्रेड से कितना कम है, माइनस का सेवन, है ना, और ये नाइन्टी सेवन है, ये हंड्रेड से कितना कम है, माइनस का थ्री, है ना। इन दोनों का मल्टीपल करना हमें, तो यहाँ पे लिख देना सात तीन इक्कीस, है ना। फिर इस नंबर को या इसमें घटा दें या इस नंबर को इसमें घटा दें, तो यहाँ से आ जाता है हमारा नाइन्टी। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं ईजिली, है ना। और फास्ट करिए, यहाँ से देखिए कितना कम है, आठ, है ना, माइनस का, और यहाँ से कितना कम है, माइनस का वन, है ना। इन दोनों का मल्टीपल करेंगे यानी ज़ीरो एट, है ना, और इसमें इसको घटा दीजिए तो नाइन्टी वन, या नाइन्टी टू में वन घटा दीजिए, नाइन्टी नाइन में तिरछा घटाते हैं, तिरछा, है ना।
तो आप इस तिर्यक
इस तरह से सवाल को सॉल्व करिए, है कि नहीं, और थोड़ा सा और फास्ट करिए, खूब प्रैक्टिस करिए इसकी, है ना।
तो दोस्तों
जब टाइप फोर में हमने सौ से कम और अधिक संख्या वाले लिए हैं, है ना, जैसे सौ से कम वाले नंबर्स और सौ से अधिक वाले नंबर्स। जैसे सौ से कम वाला नंबर्स हमारा नाइन्टी एट है, है ना, सौ से अधिक वाला एक सौ तीन है, है ना। तो इसको हम किस तरह से कर सकते हैं, कैसे करेंगे, वेरी फास्ट, यानी बहुत तेज़ी से कैसे करेंगे, बहुत तेज़ी से बहुत फास्ट कैसे करें हम इस दो सेकंड के अंदर कैसे। देखिए ट्रिक समझिएगा इसकी, इसकी ट्रिक क्या है। हंड्रेड बेस मान लीजिए, तो यहाँ से कितना कम है, माइनस का दो, हंड्रेड बेस मान लेंगे तो यहाँ से कितना कम है, माइनस का दो, है ना, और यहाँ से कितना ज़्यादा है, प्लस का तीन, यहाँ से प्लस का तीन ज़्यादा है, है ना। तो इसको कैसे सॉल्व करें, देखिए यहाँ से देखिए, है ना, हम यहाँ से जोड़ के रखते हैं, यहाँ भी हम जोड़ के रखते थे, यहाँ पे यानी माइनस का है तो घटा के रखते थे, है ना, जो प्लस वाला आता था उसको जोड़ देते थे ऊपर वाले में, है ना। यहाँ पे देखिए ये प्लस वाला है, तो 98 में अगर थ्री जोड़ दें तो हमारा आ जाता है 101, है ना, और या 103 में दो घटा दें, 103 में 103 में दो घटा दें तो आ जाता है हमारा 101, यानी हमें तिर्यक फिर घटाना या जोड़ना है यहाँ पे, है ना। दो प्लस माइनस के आ जाते हैं तो यहाँ से घटाना और जोड़ना होता है, है ना। इसके बाद डबल जीरो लगा देंगे, है ना, इनका गुणा करके नहीं लिखेंगे, डबल जीरो लगा देंगे, और ये जो गुणा करने में ये आएगा ना, इसको घटा देंगे, यानी छः को घटा देंगे, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास, दिख नहीं रहा क्या आपको, ये दस हज़ार सौ रुपये आ गया, तो यहाँ से माइनस छः कर दीजिए, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास दस हज़ार नाइन्टी फोर चौरानवे। तो इस तरह से आप सॉल्व ना। तो चलिए देखिए अगला कैसे किया जाए, अगला क्वेश्चन कैसे किया जाए। अगला नंबर देखिए, यहाँ से कितना ज़्यादा है, प्लस का दो, है ना, यहाँ से कितना कम है, माइनस का फाइव, माइनस का कितना कम है, माइनस का फाइव, है ना। अब क्या करना होता है हमको, यहाँ से देखिए पंचानवे में दो जोड़ दीजिए तो यहाँ से हो जाएगा हमारा संतानवे। पंचानवे में दो जोड़ देंगे तो यहाँ से आ जाएगा संतानवे, या एक सौ दो में पाँच घटा लीजिए तो यहाँ से आ जाएगा हमारा संतानवे, है कि नहीं। यहाँ से आ जाएगा हमारा संतानवे। अब हमें क्या करना है, दो ज़ीरो बढ़ा देना है, दो ज़ीरो बढ़ा देना है। और यहाँ पे क्या करना होता है, यहाँ पे हमें इनका गुणा करके नहीं लिखना, ये जो गुणा करने के बाद आता है हमारा पाँच दूनी दस, इसमें से हमें दस घटा लेना है, इसमें से हमें दस घटा लेना है, तो आ जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा छियानवे, छियानवे नब्बे, है ना। तो ये हमारा राइट ऑप्शन होगा। चलिए इसको कैसे कर पाएंगे, इसको तेज़ी से करिए, आप कितना फास्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए प्लस दो ज़्यादा है, है ना, यहाँ से माइनस सात कम है, है ना, तो इनको घटा लीजिए आप, इसमें तिरानवे में दो जोड़ दीजिए या एक सौ दो में सात घटा लीजिए, तो यहाँ से इन दोनों में जोड़ दीजिए तो आ जाएगा नाइन्टी फाइव, है ना। फिर डबल जीरो लगा दीजिए, है ना, इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन आता है उसको घटा दीजिए, यानी सात दूनी चौदह, चौदह घटा दीजिए यहाँ से, सात दूनी चौदह, चौदह घटा दीजिए यहाँ से, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास चौरानवे कितना, छियासी, एट्टी सिक्स, चौरानवे छियासी। तो इस तरह से आप फास्ट कर सकते हैं, है ना। तो आपको ये सारे टाइप जो हमने चार टाइप बताए हैं, तो ये चार टाइप आपको समझ में आया होगा। बाकी के टाइप अगले वीडियो में करेंगे। हम ना एनटीपीसी में सिलेक्शन करवाने के लिए बहुत ही प्रयास कर रहे हैं, है ना। तो लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड जो एग्ज़ाम है हमारा एग्ज़ाम, उसके अनुसार हम आपको सारे मटेरियल जो है प्रोवाइड करा रहे हैं, है ना। तो आप वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।